हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर Lokesh Amaan. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि हाथों और पैरों में सुनपन व झनझनाहट होने की समस्या के क्या कारण हो सकते हैं और आप इस समस्या को कैसे ठीक कर सकते हैं। कई बार अचानक से हाथ या पैर सुन पड़ जाते हैं और उनमें झनझनाहट होने लगती है। ऐसा शरीर के किसी अंग पर अधिक देर तक दबाव पड़ने की वजह से और ब्लड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से होता है। एक ही स्थिति में ज्यादा देर तक बैठे रहने की वजह से भी हाथों और पैरों में सुनपन व झनझनाहट की समस्या हो सकती है। लेकिन हाथों और पैरों में सुनपन व झनझनाहट की समस्या कई बार शरीर में किसी अन्य बीमारी का भी संकेत हो सकता है। हमारे शरीर में नर्व होती हैं जो सेंसेशन को दिमाग तक पहुंचाती हैं। जब हम किसी गर्म चीज को छूते हैं तो उस सिग्नल को दिमाग तक पहुंचाने का काम नर्व का होता है। फिर दिमाग उस सिग्नल को पढ़कर आपको बताता है कि यह चीज गर्म है। आम बोलचाल में लोग नर्व को नस ही कहते हैं। जब नर्व किसी दबाव में आ जाती है या शरीर में किसी बीमारी या किसी अन्य कारण की वजह से डैमेज हो जाती है, तब हाथों और पैरों में सुनपन और झनझनाहट की समस्या हो सकती है। हाथों और पैरों में सुनपन की समस्या को आम बोलचाल भाषा में हाथों और पैरों का सोना भी कहते हैं। इस वीडियो में हम उन आठ कारणों के बारे में डिसकस करेंगे जिनकी वजह से हाथों और पैरों में सुनपन व झनझनाहट की समस्या हो सकती है। फर्स्ट कारण हो सकता है शरीर में न्यूट्रिशन की कमी होना। शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन ई की कमी होने पर आपके हाथों और पैरों में सुनपन और झनझनाहट की समस्या हो सकती है। शरीर की नसों को सही तरीके से काम करने के लिए और स्वस्थ रहने के लिए विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन ई बहुत ही जरूरी होता है। शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन ई की कमी होने पर आपकी नर्व सही तरीके से काम नहीं कर पाती है। इसके अलावा शरीर में पोटेशियम और मैग्नीशियम की कमी होने पर भी हाथों और पैरों में सुनपन की समस्या हो सकती है। सेकंड रीजन हो सकता है डायबिटीज। अगर आपको हाथों या पैरों में सुनपन और झनझनाहट की समस्या बार बार होती है तो यह शरीर में शुगर की बीमारी का संकेत हो सकता है। शुगर होने पर शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाता है और ब्लड शुगर लेवल अधिक होने की वजह से शरीर की नर्व डैमेज होने लगती है, जिसकी वजह से आपको बार बार हाथों और पैरों में सुनपन, झनझनाहट और हाथों और पैरों में जलन की समस्या हो सकती है। यदि आपको बार बार हाथों और पैरों में सुनपन और झनझनाहट की समस्या होती है तो आपको अपने ब्लड शुगर लेवल को एक बार जरूर चेक करवाना चाहिए। थर्ड रीजन हो सकता है कोई एक्सीडेंट या कोई चोट लगने पर। कोई एक्सीडेंट होने पर या कोई चोट लगने की वजह से भी आपकी नर्व डैमेज हो सकती है, जिसकी वजह से आपको सुनपन रहने की समस्या हो सकती है। फोर्थ रीजन हो सकता है शराब का ज्यादा सेवन करना। शराब का ज्यादा सेवन करने की वजह से नर्व डैमेज हो सकती है, इसलिए जो लोग शराब का ज्यादा सेवन करते हैं उनके हाथों और पैरों में सुनपन, झनझनाहट और सुई चुभने जैसी संवेदना हो सकती है। फिफ्थ रीजन हो सकता है कुछ दवाइयाँ। कुछ दवाइयों की वजह से भी हाथों और पैरों में सुनपन की समस्या हो सकती है, जैसे कैंसर के इलाज में प्रयोग की जाने वाली दवाइयाँ, मिर्गी और दौरे के इलाज में प्रयोग की जाने वाली दवाइयाँ जैसे फेनिटोइन, कुछ एंटीबायोटिक्स दवाइयाँ जैसे जैसे मेट्रोनिडाजोल, नाइट्रोफ्यूरेंटोइन, ओफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन और हार्ट और ब्लड प्रेशर में उपयोग की जाने वाली दवाइयाँ। इसके अलावा टीबी, एचआईवी।
और एड्स में उपयोग की जाने वाली दवाइयों की वजह से भी हाथों और पैरों में सुनपन और झंझनाहट की समस्या हो सकती है। सिक्स्थ रीजन हो सकता है एक स्थिति में ज़्यादा देर तक बैठे रहना। एक स्थिति में ज़्यादा देर तक बैठे रहने की वजह से भी ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसकी वजह से हाथों और पैरों में सुनपन और झंझनाहट की समस्या हो सकती है। सेवंथ रीजन हो सकता है किडनी फेलियर। किडनी शरीर में ब्लड को साफ़ करती है। जब किडनी किसी कारण की वजह से खराब हो जाती है तो ब्लड साफ़ नहीं हो पाता है और ब्लड में टॉक्सिन्स का लेवल बहुत अधिक हो जाता है और टॉक्सिन्स आपके शरीर की नर्व को डैमेज कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको हाथों और पैरों में सुनपन और झंझनाहट की समस्या हो सकती है। एट्थ रीजन हो सकता है कुछ मेडिकल कंडीशंस। कुछ मेडिकल कंडीशन जैसे rheumatoid arthritis, carpal tunnel syndrome, cubital tunnel, cervical spondylosis, ganglion cyst, thyroid disorder, lupus, slip cervical disc आदि मेडिकल कंडीशन की वजह से हाथों और पैरों में सुनपन, झंझनाहट और सुई चुभने जैसी संवेदना हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि हाथों और पैरों में सुनपन और झंझनाहट की समस्या को ठीक करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। आपको हर रोज एक्सरसाइज व रनिंग करनी चाहिए ताकि आपके शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन अच्छी तरह से हो। एक स्थिति में ज़्यादा देर तक बैठे रहने से बचे। अगर आपके शरीर में न्यूट्रिशन की कमी है तो आप इसके लिए मल्टीविटामिन सप्लीमेंट ले सकते हैं या अपनी डाइट को बेहतर बना सकते हैं। अगर आपके हाथों और पैरों में सुनपन और झंझनाहट की समस्या बार बार होती है तो आपको अपने ब्लड शुगर लेवल को एक बार ज़रूर चेक करवाना चाहिए, क्योंकि यह शुगर का भी लक्षण हो सकता है। कई बार हाथों और पैरों में सुनपन और झंझनाहट की समस्या कुछ मेडिकल कंडीशन की वजह से हो सकती है। इसके लिए आपको डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।